नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप लोगों की जो तैयारी है वो अच्छी चल रही होगी। तो मैं स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे multipurpose channel PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। और एसएससी जो एमटीएस के 2023 के एग्जाम चल रहे आ रहे हैं उसके लिए हम लोग जीके की लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, इंग्लिश की भी प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो उसी क्रम में आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं छः अक्टूबर 2017 Shift 2 में पूछे गए जीके के जो 25 क्वेश्चन थे उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा है हमारा। What is per capita income, यानी प्रति व्यक्ति आय क्या होती है। ठीक है, प्रति व्यक्ति आय की यहाँ पे बात की जा रही है। तो याद करो पिछली वाली वीडियोज़ में भी मैंने आपको बताया था कि जो हमारी राष्ट्रीय आय होती है, नेशनल इनकम होती है, ठीक है, नेशनल इनकम को अगर हम टोटल जो जनसंख्या होती है, पॉपुलेशन होती है, उससे अगर हम क्या करते हैं, डिवाइड कर दें, तो एक एवरेज इनकम निकल के आती है जिसको बोलते हैं पर कैपिटा इनकम। क्या बोलते हैं भैया? पर कैपिटा इनकम बोलते हैं, जो कि एक प्रकार की औसत आय होती है पूरे देश की। ठीक है, ये रियल आय नहीं होती है, तो इसको औसत आय बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो सेकंड होगा वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, जीडीपी का मैं डी का मतलब क्या होता है। ये क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा गया है। Gross domestic product, gross domestic product यानी सकल घरेलू उत्पाद। ठीक है, और एक आता, अब एक आपका होता है जीएनपी, और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, gross national product, gross national product, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। और जीडीपी और जीएनपी में कई बार मैं आपको अंतर ही बता चुका हूँ। फिलहाल यहाँ पे डी का मतलब तो डोमेस्टिक है, लेकिन आप क्वेश्चन आया तो दोबारा समझ लो। जीडीपी का मतलब होता है कि किसी देश की जो राष्ट्रीय इनकम होती है, नेशनल इनकम होती है, इसी को जीडीपी कहा जाता है। और इसी नेशनल इनकम में अगर हम विदेशों से प्राप्त आय को भी क्या कर लें, इंक्लूड कर लें, तो जो आपकी तब जो आपकी इनकम बनती है उसको जीएनपी ग्रॉस राष्ट्रीय आय बोलते हैं, ठीक है, या राष्ट्रीय उत्पाद बोलते हैं, जीएनपी बोलते हैं। ठीक है, विदेशी आय के स्रोत को इंक्लूड करने के बाद। तो डी का फुल फॉर्म यहाँ पे फिलहाल डोमेस्टिक है। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। तो भारतीय संविधान में ग्यारह मौलिक कर्तव्यों की संख्या है, कौन कितनी है, ग्यारह है। और यहाँ पर जो आपके मौलिक कर्तव्य हैं किस संविधान संशोधन से आए थे, बयालीसवें संविधान संशोधन से हमारे संविधान में जोड़े गए थे। ठीक है, और किस में जोड़े गए थे, आर्टिकल नंबर इक्यावन ए में जोड़े थे। जब हमारा जब ये जोड़े गए थे तब ये केवल दस थे आपके, लेकिन फिर आपका एक हुआ छियासीवां संविधान संशोधन, ठीक है, जिसमें जो शिक्षा का अधिकार था, ये जो अधिकार था ये मौलिक कर्तव्य में भी जोड़ा गया इक्यावन ए में, ठीक है, और साथ ही साथ में इसको फंडामेंटल ड्यूटी में इसलिए जोड़ा गया कि जो माता पिता हैं या जो सरकार हैं वो छः साल से चौदह साल तक के बच्चों को क्या करें, प्रारंभिक शिक्षा उपलब्ध कराएं। तो ये फंडामेंटल ड्यूटी में और साथ साथ फंडामेंटल राइट दोनों में जोड़ा गया था। तो वर्तमान में इस आधार पर ग्यारह आपके मौलिक कर्तव्य हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे सामने, भारत में सर्वोच्च कानून बनाने वाली संस्था कौन सी है। तो सीधी बात, और द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, कि भारत की संसद ही क्या करती है, संविधान संविधान में कानून कानून बनाने का काम करती है। तो इसमें आपको पता है लोकसभा आती है और साथ साथ में क्या आती है, राज्यसभा आती है। ठीक है, लोकसभा राज्यसभा से कोई चीज़ पारित होती है फिर वो जाती है कहाँ, प्रेसिडेंट के पास। तो ये पूरी हमारी संसद की प्रक्रिया है जिसमें कानून बनाने का कार्य होता है। तो ऑप्शन डी हमारा फिलहाल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। निम्नलिखित में से आपको मिलान करना है। एक यहाँ पे लिखा है दीवानी, फिर लिखा है फौजदारी अदालत, फिर लिखा है जजिया। तो ये किस प्रकार के टैक्स थे, किस प्रकार का इनका मैचिंग है, कौन किससे जुड़ा हुआ है, वो आपको ध्यान रखना है। तो सभी लोग जानते हैं कि जो जजिया है ये गैर हिंदू गैर मुस्लिम लोगों पर मिला लगाया जाने वाला एक धार्मिक कर था। तो यानी कि ये आपका कौन सा कर है, जल्दी से बताओ, तीर्थ यात्रा कर है या फिर ये भूमि राजस्व एकत्र करने का अधिकार है या आपराधिक न्यायालय है। और भी देखते हैं, जो आपका फौजदारी अदालत होती है, फौजदारी अदालत डेफिनेटली जो क्राइम से रिलेटेड होगी, तो क्राइम से यानी कि रिलेटेड वाली कौन सी, क्रिमिनल कोर्ट है, तो फौजदारी अदालत ये ऑप्शन थ्री हो जाएगी, ठीक है, बी का थ्री है। अब चेक कर लो बी का थ्री कौन कौन में है, ए में है और आपका सी में है, ठीक है। अब अगर देखेंगे जो आपका दीवानी प्रथा है, ठीक है, ये जो दीवानी होती थी ये किस पे लगाई जाती थी, ये एक प्रकार का आपका फौज नहीं, ए का हम्म, अच्छा यहाँ पर है, ठीक है। दीवानी जो आपका था ये भूमि राजस्व एकत्र करने का एक अधिकार था, तो ए का टू हो जाएगा। आपको मैं जजिया पहले ही बता चुका हूँ, जजिया क्या है, जजिया आपका एक पिलग्रिम टैक्स है, ठीक है, जो तीर्थ यात्रा पर दिया जाने वाला था। तो डेफिनेटली यहाँ पे कौन सा हो जाए, ए का टू, बी का थ्री, सी का वन, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते से हमारा मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के दौरान जो राजस्व व्यवस्था थी उसको किस नाम से जाना जाता था, तो उसको जब्त बोलते थे। क्या बोलते थे, जब्त बोलते थे। और जो उस अगर हम अकबर के समय में बात करें तो अकबर के शासनकाल के समय जो वित्त मंत्री थे अकबर के दरबार में वो थे आपके राजा टोडरमल। कौन थे, टोडरमल अकबर के समय वित्त मंत्री थे, ठीक है। और वहाँ पर जो टैक्स कलेक्शन किया जाता था, ठीक है, उस प्रणाली को बोलते थे दहसाला। ये भी आप, आपका एसएससी में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि अकबर के समय जो टैक्स कलेक्शन की जो प्रणाली होती थी उसको किस नाम से जाना जाता था, दहसाला के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अब अगर हम बात करें, ये एक अकबर थे, ये आपके शक्तिशाली सम्राट थे पूरे आपके मुगल काल के, ठीक है। और इनका जन्म पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था और जो डेथ हुई थी वो सोलह सौ पाँच ईस्वी में हुई थी। और तीसरे नंबर के ये क्या थे, आ, राजा थे मुगल काल के, ठीक है। और अकबर के प्रशासन में ही जो आपका क्या बोलते हैं मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत की गई थी। किसकी प्रणाली की शुरुआत की थी, मनसबदारी। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको मुगल काल से संबंधित अकबर के समय में जानने की जरूरत थी। तो यहाँ पर जो राजस्व व्यवस्था थी उसको जब्त नाम से जानते थे और टैक्स कलेक्शन व्यवस्था को दहसाला नाम से जानते थे। वित्त मंत्री टोडरमल थे, ठीक है। जन्म इनका पंद्रह सौ बयालीस में हुआ था, मृत्यु सोलह सौ पाँच में हुई थी और मनसबदारी प्रथा की शुरुआत भी अकबर के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन डी फिलहाल सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। दक्षिणी गोलार्ध में शिशिर अयनांत के दौरान, शिशिर अयनांत का मतलब होता है विंटर सीजन, ठीक है, विंटर सोल्स्टाइस बोल सकते हैं। जैसे ये मान लो आपकी अर्थ पृथ्वी है, ये आपकी इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा है, ऊपर वाला नॉर्थ है, नीचे वाला साउथ है, इसको बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, इसको क्या बोलते हैं, उत्तरी गोलार्ध बोलते हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। और ये आपका होता है दक्षिणी गोलार्ध यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर। अब यहाँ पे दक्षिणी गोलार्ध में विंटर सोलस्टाइस की बात कर रहे हैं। अगर आप ध्यान देंगे, अगर ये उत्तरी गोलार्ध होता है, उत्तरी गोलार्ध में आपको पता है कि जो मौसम होता है कब, विंटर के समय, तो ठीक है, तो उस समय जो महीना चलता है आपका कौन सा वाला, गर्मियों वाला। लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पे विंटर की बात हो रही है तो डेफिनेटली उस समय साउथ में उल्टा क्या होगा, नॉर्थ का अपोजिट होगा, तो उस समय वहाँ पर क्या पड़ रही होगी, गर्मी पड़ रही होगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड फिलहाल यहाँ पे करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है आपके सामने, which of the following latitude passes through the Asia. Asia से कौन सी रेखाएं गुजरती हैं, ये आपकी पृथ्वी है आपकी, ठीक है, और यहाँ पर ये इक्वेटर है यानी भूमध्य रेखा, या अगर ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे 23 एंड हाफ डिग्री जो नॉर्थ पर है, ठीक है, ये आपकी है कौन सी रेखा, कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। और वहीं हम साउथ में चले जाएं 23 एंड हाफ डिग्री साउथ, यहाँ पर है मकर रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, और ये आपकी कौन सी है, इक्वेटर है। तो अगर हम एशिया की बात करेंगे तो एशिया आपका इधर से ऐसे पूरा ये वाला एरिया कवर करता है, तो यहाँ से आपकी कर्क रेखा भी गुजरती है और इक्वेटर भी गुजरती है, यानी भूमध्य रेखा भी। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, tropic of Cancer and equator only. तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने पूछा है विटामिन के का कार्य क्या है। तो विटामिन के का कार्य ब्लड क्लॉटिंग को कंट्रोल करना, ठीक है। तो यहाँ पर जो विटामिन ए है ये इस, इस इसकी कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, या रतौंधी को ही बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। क्या बोलते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस बोलते हैं, अंधेरे में कम दिखाई देता है, ठीक है। फिर जो विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है, बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है, जिसको सूखा रोग भी कहते हैं, ओके। और विटामिन ई ये आपका फर्टिलिटी से रिलेटेड है, फर्टिलिटी प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है, बांझपन जैसी समस्याएं। और फिर आपका आता है विटामिन के, जो कि आपका ब्लड से रिलेटेड है, ब्लड क्लॉटिंग से। अगर विटामिन के की कमी है तो आपका ब्लड क्लॉट नहीं होगा, छोटी सी चोट लग जाने पर खून आपका लगातार बहता रहेगा, ठीक है। तो ये सारे विटामिन किससे किससे क्या होता है वो मैंने आपको एक बार में ही बता दिया है। तो विटामिन के का कार्य क्या है, रक्त का थक्का जमाना। क्वेश्चन नंबर टेन टेन है आपका, टेंडन कनेक्ट्स। आपको पता होना चाहिए, जैसे जो हमारी हड्डी है, ठीक है, ये मान के चल रहे हैं ये हमारी हड्डी है इस प्रकार से, ठीक है। अब हड्डी से क्या होगा कि जैसे मान लो यहाँ पर दूसरी हड्डी भी जुड़ सकती है आपकी, हड्डी से दूसरी हड्डी भी जुड़ सकती है, और साथ साथ में हड्डी से क्या होती है, मांसपेशियाँ भी जुड़ती हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये कहा गया है कि जो टेंडन होता है वो किससे किसको जोड़ती है, और जो एक आपकी होता है फिलामेंट, एक क्या होता है फिलामेंट, ये किससे किसको जोड़ता है। तो जो फिलामेंट होता है ये बोन टू बोन जोड़ता है, बोन टू बोन यानी कि हड्डी टू हड्डी। अगर एक हड्डी से दूसरी हड्डी जुड़ी है उसको, उस जुड़ाव को बोल देंगे फिलामेंट। और अगर आपकी हड्डी से यानी कि बोन से अगर आपकी मसल्स जुड़ी हुई हैं, ठीक है, तो उसको बोला जाता था टेंडन। क्या बोलते थे, टेंडन। तो यहाँ पे टेंडन की ही बात हो रही, यानी कि आपका किससे जुड़ा हुआ है, मांसपेशी, मांसपेशी के साथ हड्डी, हाँ, bone to muscles. Option number जो होगा डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपके सामने है इलेवन। जो ब्लड प्रेशर होता है, रक्तचाप क्या होता है? तो रक्तचाप ये आपका होता है the pressure of blood exerted on the walls of arteries and veins, यानी कि जो हमारी धमनियां हैं या जो हमारी सिराएँ हैं उनके ऊपर जो प्रेशर लगता है, जो दाब लगता है ब्लड का, उसी को बोलते हैं ब्लड प्रेशर। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है, what is the fundamental unit of time. सभी लोग जानते हैं कि जो टाइम की बेसिक यूनिट क्या है, सेकेंड है, ठीक है, second. Option number C correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, बल्ब में दिखाई देने वाला जो पतला तार होता है तब चमकता है, इसके माध्यम से विद्युत प्रवाह गुजरता है, इसको क्या बोलते हैं? जैसे ये आपका मान लो बल्ब है, इसी प्रकार से तो होता है बल्ब, ठीक है, ये आपका बल्ब है और बल्ब में इस प्रकार से ये, ठीक है, और फिर ये पतला तार लगा होता है, चमकता है, इसको बोलते हैं फिलामेंट।
इसको क्या बोलते हैं? फिलामेंट बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके सामने है। संग्रहण उपकरण यानी कि जो डिवाइसेस होती हैं, सेकेंडरी डिवाइसेस होती हैं जहाँ पे डाटा को इकट्ठा किया जाता है, ठीक है, इनमें से कौन सी है, यानी कि इंटरनल हार्ड ड्राइव है, सीडी है या यूएसबी ड्राइव है। तो अगर इंटरनल हार्ड ड्राइव है तो, तो फिर ये क्या है, सेकेंडरी डिवाइसेस में नहीं आएगी, किसमें आएगी, प्राइमरी में आएगी, ठीक है। और जो सीडी है और यूएसबी ड्राइव है ये आपकी आएंगी सेकेंडरी डिवाइसेस में। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड और थर्ड ही सेकेंडरी डिवाइसेस हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है, पृथ्वी की परत में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है। आंख बंद करके लगा देना कि जब भी आपसे पूछा जाए most abundant metal in the earth's crust, aluminium. Aluminium धातु पृथ्वी में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। और इसका जो परमाणु क्रमांक होता है वो कितना होता है, तेरह, और इसका जो सिंबल होता है वो होता है ए एल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है हमारे सामने, जो लेड की जो पेंसिल होती है उसमें जो नोक होती है वो किसकी बनी होती है, ग्रेफाइट की बनी होती है। और ये भी आपको बता दें कि ग्रेफाइट है वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है, गुड कंडक्टर है। तो ध्यान रखिएगा कभी भी जो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस होते हैं उनको पेंसिल से रिपेयर ना करें क्योंकि इसमें करंट फ्लो होता है, ठीक है। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी जो कि वायुमंडल की ओजोन परत को क्षति पहुंचाती है का उपयोग निम्न में से किसमें नहीं किया जाता है। तो किसमें किया जाता है पहले तो वो समझ लो। जितने भी प्रकार के शीतलक होते हैं यानी कि कोल्ड, कोल्ड जिसको क्या करते हैं, ठंडी प्रदान करते हैं आर्टिफिशियल इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा, उनमें सी एफ सी गैस होती ही है। अब चेक कर लो, रेफ्रिजरेटर यानी कि ये तो करता ही है हमारे ओजोन परत को नुकसान, तो ये होगा नहीं। एयर कंडीशनर ये भी करता है, और एरोसोल स्प्रे इसमें भी ठंडक होता ही है तो ये भी हमको करता है। तो नन ऑफ these का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में जो पॉलिसी होल्डर्स थे, ठीक है, इनके कितनी राशि दुर्घटना बीमा में राशि मिलती है, तो यहाँ पे उनकी राशि पूछी कितनी है, तो ये बीस लाख इसको डिसाइड की गई थी, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है आपका कौन सा, और यहाँ पे हाँ, हु इन्वेंटेड डायनामाइट, तो फेमस साइंटिस्ट थे अल्फ्रेड नोबेल जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे जॉन डाल्टन की बात करें तो जॉन डाल्टन ये इन्होंने एटॉमिक थ्योरी दी थी, एटॉमिक थ्योरी दी थी, परमाणु का सिद्धांत दिया था किसने, जॉन डाल्टन ने। और अगर चंद्रशेखर वेंकट रमन की बात करेंगे तो यहाँ पे डिस्पर्जन ऑफ लाइट यानी प्रकाश का जो फैलाव होता है उसके बारे में इन्होंने बहुत अच्छे से बताया था। और जो ऑटो ब्लैथी हैं इन्होंने क्या हुआ था कि एक्चुअली में जब ट्रांसफार्मर बनाया था, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक जब ट्रांसफार्मर बनाया था तो उन्होंने थोड़ा एक अपना रोल निभाया था, इसलिए ये भी थोड़ा फेमस रहे हैं। तो फिलहाल डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था, अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। क्वेश्चन नंबर बीस है, दुती चंद का संबंध है वो किससे है, तो दुती चंद सौ मीटर दौड़ से काफ़ी चर्चा में रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, इनमें से किस शहर में जयपुर के महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण नहीं किया था? तो जो आपकी जंतर मंतर ये आपकी जयपुर में भी बनी हुई है, ठीक है, ये आपकी मथुरा में भी है और ये आपकी न्यू दिल्ली में, अजमेर में नहीं है। और साथ ही साथ में आपको ये भी बता दें कि जो वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल होने वाली आपकी जो जंतर मंतर है ये क्या शामिल है या नहीं है, तो आपको ये ध्यान रखना कि जयपुर वाले जो शामिल है, लेकिन जो मथुरा और नई दिल्ली वाली है ये आपकी शामिल नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे पूछा कि जंतर मंतर का निर्माण कहाँ पे नहीं हुआ, अजमेर में नहीं हुआ, ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, चौंसठवें राष्ट्रीय पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए किस किसने पुरस्कार जीता था? तो ये 2017 की बात की जा रही है तो कसाव ने जीता था, लेकिन फिलहाल आपको नए वाले जानना जरूरी है। फूड फॉर ऑल नामक पुस्तक के राइटर कौन है? तो जो फूड फॉर ये उमा लेले की काफ़ी चर्चा में रही थी बुक, ठीक है। भारत असबगत समझौते से जुड़ा हुआ, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, असब क्या लिखा है, असगबत एग्रीमेंट which is agree, एक एग्रीमेंट है जो किस समझौते से जुड़ा हुआ है, ये आपका पारगमन गलियारा यानी ट्रांजिट कॉरिडोर से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन वन हमारा करेक्ट होगा। अगला है ऑपरेशन मैत्री, भारत की जो मतलब ऑपरेशन मैत्री किन किन देशों के बीच चलाया जाने वाला एक अभियान है, तो ये चलाया गया था नेपाल की तरह, ठीक है, भूकंपग्रस्त क्षेत्र था वहाँ पर ये चलाया गया था नेपाल और भारत के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन खत्म हो गए, हमारे 25 क्वेश्चन थे। I hope दोस्तों ने आप लोगों ने सेशन को एंजॉय किया होगा। तो इसी प्रकार से प्रैक्टिस करते रहिए, जितने क्वेश्चन आपके सामने से गुजरेंगे आपकी तैयारी उतनी बेहतर होती चली जाएगी। और कल जो आपकी सीरीज स्टार्ट होने वाली है इसमें आपको मिलेंगे क्वेश्चंस, बहुत ही गजब की सीरीज को कल नहीं हो सकता तो आज ही मिल जाए आपको, ठीक है। जहाँ पे एसएससी सिलेक्शन टॉपिक्स, कौन सा एसएससी सिलेक्शन टॉपिक्स नाम की आपकी सीरीज स्टार्ट होने जा रही है, जहां पर जो जिन जिन टॉपिक से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बनते हैं और 100% बनते हैं कि इससे क्वेश्चन एक ना एक तो आना ही है, हर शिफ्ट में आना है, उन टॉपिक्स को लगातार पूरे तरीके से डिस्कस करेंगे। छोटे छोटे वीडियो होंगे और उन वीडियो में आपको ज़्यादा ज़्यादा जानकारी मिलेगी, तो उसको देखना बिल्कुल भी नहीं भूलें। एग्जाम जाने से पहले वो शॉर्ट्स वीडियो जरूर देख के जाएँ, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।